तो बच्चा लोग आज का हमारा टॉपिक होगा होमो इरेक्टस ठीक है अब ज़रा ध्यान दिजेगा इस्पेशली होमो इरेक्टस में इस्पेशली यह जो इरेक्टस वर्ड आया है ना इरेक्टस रेक्टस वर्ड मिन्स इरेक्ट बेलगुल इस्टैंड ही ठीक है ना तो इ यह 1.5 to 1.8 मीटर तक तॉल था, लंबा था होओ एक्तस, हैड इरेक्ट पॉस्चर इसका जो पॉस्चर था वो काफी इरेक्ट था, ठीक है, इसका जो इसकल था वो मॉडर्न मैं से फड़ा फ्लेट था, कैसा था, बेटा यहीं है देख सकते हुं आप यह हो हो इयक्टस है यह modern मेन है इसका जो Trainer फिर्ण ठाट फिर्ण ज़र्लольш झाम है और ओर पर्याइसा माना जाता हैं कि पर्स्ट व्याइक अनिमल मिट 2 जानवरों को ठीक है न मारकर खाना इसटार्ट टिया है बाएक्टिटिड का रहा गाई जो डिंटे अअब हिर एक तरह से पासरोल और वच्छों मृत्च कर देखर रही है बीसेर परद्फ, इस बेल जर्डोल करुकम से जुछ गोमिन, अट उम्सक्राम। प्रोजेक्टिंग ब्रोज़री से इसा काफी जasking तरफ रहा था यहां पर के small canines, इनके canines काफी small थे, large molar, इनके molar की size जो सबसे last वाले थे, वो काफी बड़ी थी, less body years, अब देखो, homo erectus में क्या है, less body years, ये app वाले जो character थे, अब खतम हो रहा है, इंसान वाले character रहा है, body के उपर बाल कम है, especially, male, tall than female, फिर इंसान वाले थोड़े character है, कि male की जो size है, वो अपनी भासा में कुछ बातचित करते थे, इनकी अपनी भासा रही होगी, ठीक है न, वो उस अपनी भासा में ये बातचित करते थे, ठीक है न, इनकी memory भी काफी बढ़िया थी, अब आप देख सकते हो, homo erectus के तीन fossils देखे गए हैं, जावा मैन, पेटिंग मैन, और Atlantic, और हिडलबर्ग मैन, जावा मैन को, इसपेसली, पीथे, टैंथ्रॉपस, इरेक्टस बोलते हैं, ठीक है न, पेटिंग मैन को, सीनेंथ्रॉपस, पेटिंएंसिस बोलते हैं, और Atlantic और हिडलबर्ग मैन को, इसपेसली, homo erectus, ठीक है न, मारू, टैनिकस, नाम से जानते हैं, नेक्स्ट है बेटा लोग, नियंडर्थल, ठीक है, इसको हम लोग, ट्रू मैन के अंतरगत रखते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है, कि इसका जो, brain, cranial capacity थी, वो इंसानों के cranial capacity के लगवग बराबर होती है, ठीक है, ये है, नियंडर्थल मैन, कहा ये, इसका लग, ठीक है, इनको बेटा लोग, होमो सेपियंस, नियंडर्थलियंस, यहां पर मैंने डॉट-डॉट कर दिया है, होमो सेपियंस, नियंडर्थलियंस कहते हैं, ठीक है, रेजेंबर्ड मॉडर्न मैन, ये मॉडर्न मैन की ही तरह है, बट सॉल्ट साइज, जिनकी साइज, मॉडर्न मैन से थोड़ी सोजी छोटी होती थी हैवी बूल्ड बॉड़ी और इनकी बॉड़ी काफी गठीली होती थी ठीक है न ये ज़्यादा तर टूल्स का यूज करते थे और ऐसा माना जाता है कि ये फॉर्स्ट एनिमल है जिनोंने एनिमल हाइड का यूज किया था यानि ये जानुमरों को मान करके उनके खाल को एक कपड़ी की तरह यूज करते थे सबसे अची बात मैं इनको बताऊं ये काफी इंटेलिजेंट थे और इनकी अपनी एक सिलेडिक लाइंवेज होती थी यानि कि ये अपने लाइंवेज में बात करते थे इनकी अपनी एक लाइंवेज होती थी उस लाइंवेज में अपनी ये बात करते थे ज्यादा तर ये गुफाओं में रहते थे लेकिन इन्होंने जोपड़ी टाइप का हट टाइप का बनाना सीख लिया था ठीक है ना सबसे इंट्रेस्टिंग बात में आपको बता हूँ ये फर्स्ट होमोनिड है जो कि अपने मुर्दों को क्या करते थे बरीड करते थे अब ये मिट्टी में अपने मुर्दों को दफनाना ही स्टार्ड कर दिये थे मैंने कह सकते हो कि यहीं से एक तरह से पर चले गए और ये एडेप्टेट टू कोल्ड इंवार्मेंट ये कोल्ड इंवार्मेंट के एकॉर्डिंग बड़े एडेप्टेट थे और ऐसा माना जाता है कि एक बार ग्लैसियर्स आया था जब ये पूरी तरह से समाप्त हो गये थे काफी ज्यादा उत परिवर्तन उ इस पिसली देखिएगा इसका अगर हम प्रेमिल कप्सिटी देखें तो सोला सो से ले करके सोला सो पच्चास के बीस था ठीक है ये क्रोमेग्नान मैन का आपका इसकल है ज्याद देखिएगा ये बहुत अच्छा वाला हंटर माना जाता था और स्टोन टूर्स का ज्यादा आग कायूज ये अच्छे से करता था और इनमें एक बड़िया कस्टम बड़े अच्छे से आ गया ठीक न ये अपने मुर्दों को बड़े अच्छे से दपनाने का काम करने लगे गुफाओं में ये रहते थे युरूप के और समसे अच्छी बात क्या है कि ये गुफाओं अच्छी बात में आपको बताओं तो इनमें ये जो चीन है ये जो ठुड़ी है उसका डेवलप्मेंट लगवक्त ठीक से हो गया था ठीक है ना ये देख रहो यही ठुड़ी वाला पार्ट है यहां देखो नहीं है यहां भी नहीं है यहां भी नहीं है ये ठुड़ी वाला पार्ट हीं इस श्ट्रक्चर को हलका सा बाहर आप कर सकती वाइक से तो इनमें ठुड़ी बहुत वेल डेवलप्ट तरीके से चीन जो इसको कहते हो राज़ा चीन देखने को अच्छे से बिला है यह गुफाओं में रखते थे अच्छी बात क्या है अब यह फेमली के साथ रहने लगी ठीक है और इन में आल्ट का बड़े अच्छे से डिवलप्मेंट हुआ कुरूमें नॉन मैं में ठीक है साथी साथ यह कारविन पेंटिंग के बड़े अच्छे ग्याता भी होत इनके कुछ खूबयों की बही बात करेंगे हम लोग यह उमसेप्यंस से अपने आपको देखो अपने को देखो बभुआ हम अपने को देखे हमी तो मसेप्यंस से अपना एक करेक्टर लिखना और का है ठीक है यह बिलकुल सीधा होंके चलने लगा स्लाइटली कर्व कॉलम है तो आप देख सकते हो इस वर्टिबरल कॉलम में हलका सा करव है भया यह पीठ और नीचे वाला हिस्ता है ठीक है न तो यह करव हलका से देखने को मिला अपराइट हेड विद आइस से सीधा था और आखे जो थी एक तम फ्रंट एक तम सामने थी ठीक है न आर्म सॉ बहुत क्या थी इंसानों में बंदरों में कि हम लोग के जो हाथ होते हैं वह पैरों से चोटे होते हैं वैसे भाह राम को आजान अबाहू बोलते थे यानिन उनके जो हाथ थे वह घुट्रनों तक जाते थे लेकिन यह सब में नहीं क्वालिटी पाइजाती है बड़े सफे जिएगा ज्यादा तर पूस्ता होमो सेपियंस सेपियंस का जो प्रैनियल कैपसिटी है वह 1450 थी फोर कर्व इन वर्टिप्रन कॉलम में इसमें आपको कर्व देखने को मिलेगा वान तू त्री फोर यह सारे कर्व देखने को मिलेंगे प्रमिनेंट चिन यह जो चिन है हम नहीं समझना चाहिए मोर इंटेलिजेंट लॉजिकल थे यह वेल डेवलब्ड स्पीच कम्यूनिकेशन हम लोग का स्पीच कम्यूनिकेशन काफी बढ़िया है कितनी प्रकार की भासा है हम लोग बोल सकते हैं यह हम ही लोग के बारे में पढ़नें कुछ निया नहीं है स्लोपिंग फोरेड प्रॉमिनेंट ब्रोरेज फोरेड जो था वो काफी स्लोप था स्वरी यह है स्लोपिंग ठीक है न और प्रॉमिनेंट ब्रोरेज यह जो ब्रोरेज है वो काफी बाहर नहीं है प्रॉमिनेंट है हलका साही है तो बेटा लोग आब हम लोग पढ़ेंगे ठीक है पहला है Bipedal Walk बंदर चार पहरों से F दो पहरों से होता हुँ हम ङोगे एकदम bipedal वाले हैं ठीक है ना एकदम दो पहरों पे बढ़िया दौडते हैं अप राइटेड काफ़ी सीदा है सबसे ची बात क्या है हम लोगे जो आइज है एकदम फ्रांट पर आकर लोकेटेड हो गई ठीक है ना ओके जिससे हम किसी भी चीज को क्या कर सकते हैं फोकस कर सकते हैं अच्छे से बंदरों में ऐसा नहीं है एप में बहुत बढ़िया नहीं है हम में जो निक का मुव्मेंट बहुत ही बढ़िया है जिससे हम अपने एड को अच्छे से मोव कर सकते हैं ठीक है लार्ज एंड कॉंप्लेक्स यह तो आप लोग जानी रहे हो कि ब्रेंड की साइज दीरे-दीरे कैसे ड्रायोो पिदेकस अस्टेलो पिदेककस रामा पिदेकस सीवा पिदेकस से होता हुआ किया इए आगे बड़ा यह ब्रेंड की साइस आप देख सकते हो एक्चवल में थोड़ी सी घलती यह कै सकते हो कि इसकी साइज थोड़ी छोटी पर देख सकते हैं देखो एक है करने यहाँ धूड़ा बना गाया है यहाँ लेल से बड़ियां से चंदन टीक हो ठीक है ना आपका पूरी में मटकर वह इस्ट्रेट हो गया पंद्रों का फॉर लिम उतना इस्ट्रेट नहीं होता है थिखाना हमारा फॉर इस्ट्रेट लॉंग फिंगर्सुंक यह ना काफी बड़ी हुई जिसलें बड़ियां कलम्द व प्ले कर सकते हैं तो बेटा लो एक छोटा समय आपको समरी दे दूँ ठीक है न जड़ा ध्यांस दिखेगा हीमलोईशन की समरी है यहां पर पैरापिथेकस ठीक है एज आप अपेरेंस 40 मिलियन इयर एगो आये थे यह ठीक है न ओलीगोसीन एरा में ध्यान दीजेगा इसके ब कर थे अपने घुटनों के बल पे हाथ से चलते थे ठीक है न यहीं हमको ध्यान देना है रामा पिथेकस में तरह ध्यान दीजेगा ठीक है यह क्या है 15 मिलियन इयर अगो पहले आया था सीट नर्ट्स सेमी रिक्ट था थोड़ा टेंड़ा होके चलता था बिल्कुल सीधा न ही था इसेंटियल इट फ्रूट ठीक है ना खाता था होमो ऐविलिस की बात करते हैं तो यह चाने था और यहींद इखाने के लिए मैं आपको कोशिश कर रहा हूं ज़्यान दिजेगा इस टाल्टिंग से रामा पिथेकस और स्ट्रेलो पिथेकस यह तीन जो हैं यह शाकाहारी थे, इसके बाद आया आपका होमो हेवलेस जो की प्रोबेबली मीट खाना इस्टार्ट किया, होमो इरेक्टस, ठीक है न, नेंडर्थेलेंसिस, होमो सेपियंस फॉसिलिस जिसको आप क्रोमेगनान, और होमो सेपियंस, सेपियंस, यह चारो के चारो ओम्नि वर तो बस आपको यह याद रखना यह एक्जाम में पूस्ता भी है तो ड्रायो पितेकस रामा पितेकस अस्ट्रेलो पितेकस यह शुद्ध साकहारी लगबक थे होमो हैबलीस मीट खाना इस्टार्ट किया होमो एरेक्टस नेंडर्थल क्रोम एगनान और होमो सेपियंस बेटा ल होमोर से